Hi guys, welcome back my YouTube channel Balram mechanic rider. आज मेरे पास एक स्कूटी आई है जो कि BS6 model है दोस्तों, 6G है। उसी स्कूटी का स्टार्टिंग प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों। जैसे 2-3 किलोमीटर चलने के बाद स्कूटी ऑफ हो रहा है दोस्तों, उसके बाद कुछ टाइम रुकने के बाद फिर से स्टार्ट हो रहा है। जैसे कि 3-4 किलोमीटर चलने के बाद स्कूटी ऑफ हो रहा है दोस्तों, बंद हो जा रहा है। इस प्रॉब्लम को किस तरह से सॉर्ट आउट करना है क्या मैं आप लोग को फुल डिटेल बताने वाला हूँ दोस्तों। देखिए वीडियो का एंड तक स्किप करो तो आप लोग को वीडियो में पता नहीं चलेगा दोस्तों क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। चलिए दोस्तों दिखाता हूँ मैं आप लोग को क्या प्रॉब्लम है स्कूटी के अंदर। आप देख सकते हैं दोस्तों ये एक्टिवा 6G है दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए, आप देख सकते हैं दोस्तों एक्टिवा 6G है, ये BS6 model है दोस्तों। और 2-3 किलोमीटर चलने के बाद ये प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों। मैं आप लोग को स्टार्ट करके दिखाऊंगा। जैसे कि 3-4 किलोमीटर कंटिन्यू चल रहा है, उसके बाद फिर से बंद हो रहा है, उसके बाद फिर से कुछ टाइम रुकने के बाद फिर से स्टार्ट हो रहा है दोस्तों। स्टार्ट करने से उसका चेक लाइट भी कंटिन्यू जल रहा है दोस्तों। देखिए मैं इग्निशन स्विच ऑन किया और इसका जो चेक लाइट है कंटिन्यू जल रहा है दोस्तों। देखिए मैं स्टार्ट करके भी आप लोग को दिखाता हूँ, स्टार्ट होने से भी ये कंटिन्यू जल रहा है दोस्तों। देखिए स्टार्ट हो चुका है, इसका जो चेक लाइट है ये कंटिन्यू एरर आ रहा है दोस्तों, ये नहीं आना चाहिए। देखिए हॉर्न बाज रहा है, इंडिकेटर भी काम कर रहा है, आप देख पा रहे होंगे सब कुछ काम कर रहा है दोस्तों। देखिए फिर भी इसका जो चेक लाइट है ये ऑफ नहीं हो रहा है दोस्तों, कंटिन्यू जल रहा है। अभी भी देखिए स्टार्ट है, फिर भी चेक लाइट चला जाना चाहिए, चेक लाइट नहीं जा रहा है दोस्तों, नहीं हट रहा है। क्या प्रॉब्लम है दोस्तों, चलिए मैं आप लोग को दिखाने वाला हूँ दोस्तों। ऑफ करते हैं दोस्तों बाइक को, सॉरी दोस्तों बार बार बाइक आ जा रहा है। और यहाँ पे देखिए OBD scanner लगाने के लिए यहाँ पे एक कनेक्टर दे रखा है दोस्तों, उस कनेक्शन को ऐसे निकाल देना है कनेक्टर को। उसके बाद मैं OBD scanner लेके आया हूँ, आप लोग देख पा रहे होंगे। यहाँ पे कनेक्शन को कनेक्ट करते हैं दोस्तों, जो स्कैनर है यहाँ पे कनेक्ट करते हैं। उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों क्या प्रॉब्लम है, यहाँ पे दिखा देगा दोस्तों, शो करेगा। देखिए इसके बाद इग्निशन स्विच ऑन करते हैं दोस्तों। देखिए इग्निशन ऑन कर दिया, उसके बाद जो OBD है चालू हो गया दोस्तों। और यहाँ पे एंटर बटन को दबाना है। देखिए मैं एंटर बटन दबाया, उसके बाद यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग आ रहा है दोस्तों, थोड़ा सा टाइम लेता है दोस्तों। और यहाँ पे MIL light on दिखा रहा है दोस्तों, ऊपर में आपको दिख रहा होगा। उसके बाद फिर से एंटर दबाना है दोस्तों, रीड कोड दिख रहा होगा आपको, दिख पा रहे होंगे ऊपर में। उसके बाद फिर से एंटर करना है दोस्तों, करंट ETC आ रहा है दोस्तों। उसके बाद फिर से एंटर करना है और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, देखिए P0443 दिख रहा है जो दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे, जो कि पंचवाल का प्रॉब्लम दिखा रहा है दोस्तों। आप देख सकते हैं चारकोल केमिस्टर के साइड में जो लगा हुआ है पंचवाल का दिखा रहा है। और आइडियल एयर कंट्रोल सर्किट और दिखा रहा है दोस्तों, इसमें दो प्रॉब्लम दिखा रहा है, जो कि P0511 का दिखा रहा है। एरर कोड जो है P0511 इसका है दोस्तों।
आप देख पा रहे होंगे इसका फॉल्ट कोड, ठीक है। तो उसके बाद आपको मैं ले जाऊंगा दोस्तों, अभी आपको दिखाऊंगा। देखिए वो ये और एक जैसे कि दो दिखा रहा है इसमें P0443, जैसे कि पंच वाल्व का एक दिखा रहा है, एयर आइडल कंट्रोल जो है उसका एक दिखा रहा है दोस्तों। उसके बाद मैं इसका जो सीट है इसको ओपन कर चुका हूँ। देखिए आप देख पा रहे होंगे सीट को ओपन करके मैं एयर मार रहा हूँ, इसमें ज़्यादा डस्ट चला गया दोस्तों, इसलिए प्रॉब्लम आ रहा है। इसमें चारकोल केमिस्टर एक लगा हुआ है, इसके साइड में जो पंच वाल्व दिया है इसका प्रॉब्लम दिखा रहा है दोस्तों। आप देख पा रहे होंगे कितना डस्ट है इसके अंदर, इसलिए प्रॉब्लम आया है दोस्तों। आप देख सकते हैं चारकोल केमिस्टर लगा हुआ है दोस्तों इसके अंदर। आप देख सकते हैं ये जो है चारकोल केमिस्टर है, ये बड़ा वाला पाइप है और इसके अंदर में आपको दिख रहा होगा छोटा छोटा जो पाइप है, और इसके अंदर में चारकोल केमिस्टर लगा हुआ है दोस्तों। सॉरी, ये चारकोल केमिस्टर है दोस्तों। चारकोल केमिस्टर के अंदर में तो छोटा छोटा पाइप गया है, आपको दिख रहा होगा। इसके अंदर पंच वाल्व लगा हुआ है दोस्तों। यहाँ पे देखिए मैं हल्का सा यहाँ पे उठा दिया हूँ, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे ये पंच वाल्व है दोस्तों। आप देख सकते हैं जो यहाँ से पाइप आया है चारकोल केमिस्टर से एक पाइप लगा हुआ है, और यहाँ से फिर से गया है चारकोल केमिस्टर में, और चारकोल केमिस्टर से और एक पाइप गया है इसका पेट्रोल टैंक के अंदर दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ से गया है, इधर से गया है जो कि पेट्रोल टैंक में गया है दोस्तों। आप लोग को दिखा देता हूँ, यहाँ से चारकोल केमिस्टर से होके यहाँ पे आया हुआ है। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे आया है पेट्रोल टैंक में दोस्तों। आप देख सकते हैं इस पाइप को क्लीन करना है दोस्तों। जब भी ये काम कर रहे हो तो इसका एरर आ रहा है, इस पाइप को क्लीन करना है। जितना ही पाइप है सारे पाइप को चारकोल केमिस्टर में जो लगा हुआ है सारे पाइप को क्लीन करना है दोस्तों। तो इससे पहले क्या करना पड़ेगा, इसका जो इसको खोलना पड़ेगा दोस्तों, ओपन करना पड़ेगा। यहाँ पे जो आपको दिख रहा होगा जो पंच वाल्व है इसको ओपन करना पड़ेगा दोस्तों, और इसके अंदर जो चारकोल केमिस्टर है उसको भी निकालना पड़ेगा दोस्तों। इधर से आया है और एक पाइप देखिए आप देख सकते हैं, इस पाइप को भी क्लीन करना है दोस्तों। देखिए ये पाइप ऐसा ही रहता है दोस्तों, इसलिए नहीं कि इसके अंदर एयर सर्कुलेशन करते रहता है तो डस्ट चला जाता है दोस्तों। यहाँ पे आया पाइप, आपको दिख रहा होगा, देखिए पाइप इधर आया है दोस्तों, ये चारकोल केमिस्टर है और इधर से पाइप गया है उस साइड दोस्तों। आप लोग को मैं दिखा रहा था पहले। तो दो स्क्रू रहता है दोस्तों स्टार का, आपको दिख रहा होगा, देखिए छोटा छोटा। उसके बाद इसको खोल देना है दोस्तों। देखिए स्क्रू निकल चुका है, आपको दिख रहा होगा। उसके बाद जो पंच वाल्व है ये निकल जाएगा दोस्तों। देखिए आपको दिख रहा होगा पंच वाल्व के अंदर दो पाइप गया है, देखिए आप देख सकते हैं दोस्तों। इसको खोल देना है ऐसे करके आप निकाल सकते हो। उसके बाद इसका रीडिंग कितना है और यहाँ पे कितना वोल्ट आता है और पंच वाल्व का रीडिंग कितना आता है दोस्तों, और कितना रीडिंग से कम आएगा तभी प्रॉब्लम आता है, वो भी मैं आप लोग को बताने वाला हूँ दोस्तों। इसका पंच वाल्व कैसे ख़राब होता है और यहाँ पे कितना रीडिंग आता है वो भी मैं आप लोग को दिखाने वाला हूँ दोस्तों। देखिए इसका जो चारकोल केमिस्टर है उसको मैं निकाल दिया हूँ, आप लोग देख सकते हैं। इसका स्क्रीनशॉट आप रखिएगा क्योंकि ऐसे रहता है। देखिए आप देख सकते हैं निकालते टाइम आप लोग को थोड़ा प्रॉब्लम भी हो सकता है, तो ऐसे लगा रहता है दोस्तों। देखिए मैं निकाल चुका हूँ और एक पाइप को जो कि टैंकी के अंदर गया है। चारकोल कैमिस्टर से टैंकी में जाता है दोस्तों। उस पाइप को मैं डिस्कनेक्ट किया हूँ और एक पाइप को मैं अभी निकाल रहा हूँ दोस्तों। देखिए यहाँ से डिस्कनेक्ट कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। इस तरह से आपको निकाल देना है दोस्तों। आप निकाल के कैसे क्लीन करना है वो भी मैं आप लोग को बताऊंगा दोस्तों। देखिए इस पाइप को भी निकाल देना है। देखिए चारकोल कैमिस्टर निकल गया दोस्तों। इसके अंदर ज़्यादा डस्ट आ जाता है तभी भी प्रॉब्लम आता है दोस्तों। उसके बाद इसका जो कनेक्शन है पंच वाल्व है उसको भी खोलना है दोस्तों। ये पाइप जितना भी पाइप आपको दिख रहा होगा सारे पाइप को एयरगन से या प्रेशर से आपको क्लीन करना है दोस्तों, क्योंकि इसके अंदर कोई भी एक पाइप ब्लॉक हो जाएगा तभी ये प्रॉब्लम आता है। बाइक 3 किलोमीटर 4 किलोमीटर चलेगा उसके बाद ये प्रॉब्लम आएगा दोस्तों, बंद हो जाएगा। उसके बाद कुछ टाइम आप रुकोगे उसके बाद फिर से स्टार्ट होगा दोस्तों। लेकिन उसका फ्यूल पंप जब बंद हो जाता है वो अलग प्रॉब्लम है, लेकिन फ्यूल पंप अगर बंद नहीं हो रहा है और उसके बाद ये प्रॉब्लम आ रहा है तो चारकोल कैमिस्टर का प्रॉब्लम रहता है दोस्तों और पंच वाल का। देखिए मैं क्लीन कर रहा हूँ, इस तरह से आप क्लीन कर सकते हो। देखिए मैं जैसे क्लीन कर रहा हूँ वैसे आपको क्लीन करना है दोस्तों, ठीक है। और आप लोग को दिखाऊंगा दोस्तों एयर मार के कितना इसके अंदर से डस्ट निकलने वाला है। मैं बहुत सारा बाइक में ऐसे करके देखा हूँ, स्कूटी बाइक में देखिए कितना डस्ट निकल रहा है। इसके अंदर ज़्यादा डस्ट चला जाता है दोस्तों, तभी ये प्रॉब्लम आता है। इसके अंदर एक छोटा सा फिल्टर दे रखा है दोस्तों, फिल्टर को आप नहीं निकाल पाओगे क्योंकि नहीं खुलता है दोस्तों। ये जो चारकोल कैमिस्टर है ये फिक्स रहता है, ये ओपन नहीं होता है दोस्तों। आप ऐसे ही एयर प्रेशर से आप क्लीन कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद भी नहीं काम कर रहा है तो ये इसका जो होल है चोक हो गया है तो आप नया वाला लगा सकते हो दोस्तों, रिप्लेस कर सकते हो, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम ज़्यादा आ रहा है तो एक बार क्लीन करके देखना है, एक दो बार। अगर नहीं काम कर रहा है तो ये नहीं काम करेगा दोस्तों, आप नया वाला चेंज कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। देखिए इसके बाद यहाँ पे जो टंकी के अंदर गया है उस पाइप को मैं यहाँ से कनेक्शन को निकाल देता हूँ और उसके बाद इसको भी प्रेशर से क्लीन करते हैं दोस्तों एयर गन से। देखिए मैं निकाल दिया हूँ इस साइड, और इस साइड से एयर मारते हैं दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ से मैं एयर मार रहा हूँ, इसके अंदर भी कितना डस्ट चला गया आप देख सकते हैं टंकी की इस साइड में। मैं क्लीन कर चुका हूँ दोस्तों। उसके बाद इसको लगा देना है, जो पाइप है इसको लगा देना है दोस्तों। देखिए लग चुका है, आप देख सकते हैं। ऐसे करके आपको लगा देना है, ठीक है। सारे जितना ही पाइप है सारे पाइप को क्लीन करना है दोस्तों। मैं जैसे किया हूँ आप भी ऐसे कर सकते हो। और इसका वोल्ट चेक करने के लिए आपको DC 20 volt पे रखना है मल्टीमीटर को, DC 20 volt पे रखना है दोस्तों मल्टीमीटर को। और इग्निशन स्विच को ऑन करना है, तभी यहाँ पे कुछ रीडिंग दिखाएगा दोस्तों। 12 वोल्ट का करंट आता है यहाँ पे शो करता है। देखिए मैं आप लोग को दिखा देता हूँ, यहाँ पे मैं लगा दिया हूँ। उसके बाद इग्निशन स्विच ऑन कर दिया, देखिए इसमें दिखा रहा है 8 पॉइंट कुछ दिखा रहा है दोस्तों, क्योंकि इसका चार्ज कम है दोस्तों, बैटरी का चार्ज कम है इसलिए कम दिखा रहा है। मैं उल्टा लगाया था इसलिए माइनस बता रहा था।
अभी मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। देखिए इसमें 8 पॉइंट कुछ दिखा रहा है, जैसे कि इसका बैटरी डिस्चार्ज हो गया है दोस्तों, ज़्यादा चार्ज नहीं है इसलिए इसमें कम वोल्ट दिखा रहा है। जब फुल चार्ज रहेगा बैटरी इसमें 12 वोल्ट का दिखाएगा दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे 12 वोल्ट का करंट नहीं आ रहा है अगर, तो आपको चेक करना है कहीं पे वायर कटा है कि नहीं, वो देखना है दोस्तों। कहीं पे वायर कट जाने से भी ये प्रॉब्लम आता है, ठीक है। तो पहले से आपको चेक कर लेना चाहिए, एरर आ रहा है तो इसमें यहाँ तक करंट आ रहा है कि नहीं, शो कर रहा है कि नहीं। अगर नहीं शो कर रहा है तो कहीं पे इसका कनेक्शन कटा है दोस्तों, उसको आपको चेक कर लेना है, ठीक है। और इस यहाँ पे मैं दोस्तों वो हम पे रखा हूँ और इसका रीडिंग चेक कर रहे हैं दोस्तों पंच वाल्व का। पहले तो मैं आप लोग को दिखाया कि करंट कितना आ रहा है। अभी पंच वाल्व का रीडिंग आप देख सकते हैं 4 पॉइंट, देखिए दोस्तों 4 पॉइंट देख सकते हैं 41 3 पॉइंट आ रहा है दोस्तों। इतना रीडिंग आना चाहिए, इससे कम नहीं आना चाहिए, 4 से नीचे नहीं आना चाहिए दोस्तों। 4 पॉइंट से 3 पॉइंट कुछ आएगा तो इसका प्रॉब्लम है दोस्तों, काम नहीं करेगा, ठीक है। उसके बाद मैं आपको दिखा दिया और उसके बाद फिट भी कर चुका हूँ दोस्तों, सब कुछ फिर से फिटिंग करते हैं। उसके बाद स्टार्ट करके मैं आप लोग को दिखाता हूँ दोस्तों अपडेट करके। देखिए दोस्तों जैसे लगा था उससे मैं फिर से लगा दिया हूँ। यहाँ पे एक पाइप नहीं लगाए हैं, वो भी लगा देंगे दोस्तों, ठीक है। आप देख सकते हैं सब कुछ लग चुका है दोस्तों, फिटिंग कर चुके हैं। इग्निशन स्विच ऑन करते हैं, देखिए इग्निशन स्विच ऑन कर दिया। उसके बाद भी एरर आ रहा है दोस्तों। यहाँ पे जो इग्निशन स्विच ऑन करने के बाद कुछ टाइम जलता है चेक लाइट, MIL light, उसके बाद ऑफ हो जाता है दोस्तों। लेकिन ये ऑफ नहीं हुआ तो इसलिए मैं अभी अपडेट कर रहा हूँ दोस्तों। देखिए आ चुका है यहाँ पे, थोड़ा सा लेट होता है दोस्तों प्रोसेसिंग के लिए। उसके बाद फिर से एंटर दबाना है, आपको दिखा देता हूँ। देखिए उसके बाद इरिच कोड आपको दिख रहा होगा नीचे, रेड कोड के नीचे इरिच कोड। देखिए दोस्तों इरिच कोड पे मैं ले आया हूँ अभी, देखिए स्कैनर को यहाँ पे। उसके बाद एंटर दबाना है दोस्तों, एंटर बटन को दबाना है, एक बार एंटर बटन दबाना है, फिर से एंटर बटन दबाना है दोस्तों, 3 बार आपको दबाना है कुछ टाइम रुक के, ठीक है। तुरंत चला गया दोस्तों, देख सकते हैं आप मीटर में जो चेक लाइट यहाँ पे आ रहा था MIL light, तुरंत चला गया दोस्तों, ठीक है दोस्तों। इसके बाद स्टार्ट करके मैं आप लोग को अभी दिखाता हूँ। स्टार्ट करके इग्निशन स्विच ऑफ किए, फिर से ऑन कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों, और वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करें दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, ठीक है। देखिए दोस्तों स्टार्ट कर रहे हैं, स्टार्ट हो गया। आप देख सकते हैं कोई भी चेक लाइट नहीं आ रहा है दोस्तों, जो एरर आया था वो चला गया। अब इस तरह से जो कोई भी प्रॉब्लम आपके पास आ रहा है तो सॉर्ट आउट कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। और वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करें दोस्तों, और कुछ पूछना हो तो आप लोग ज़रूर कमेंट करो, ठीक है। आप लोग का कमेंट का मैं रिप्लाई दूंगा दोस्तों, ठीक है। Thank you for watching, next video में मिलते हैं दोस्तों, अगली वीडियो में मिलते हैं। चलो दोस्तों, बाय बाय।